इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि आपको डिफरेंस बताना है एंगल एंगल में pie चार्ट के अंदर एक्सपेंडिचर एक्सपेंडिचर जो आपको दिया गया है, ठीक है, बाइंडिंग और प्रिंटिंग के बीच का जो आपको डिफरेंस है एंगल के फॉर्म में आपको बताना है। देखो बाइंडिंग कितनी है पच्चीस है और ये कितना है तीस है, इन दोनों का बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा पाँच, और चूंकि हमें बताना है किसमें एंगल में बताना है तो हो जाएगा कितना तीन सौ साठ से मल्टीप्लाई करेंगे बटे में सौ कर देंगे, तो ये हो जाएगा कितना आपका जीरो से जीरो कैंसिल आउट, पाँच से कटेगा दो बार में, दो से कटेगा कितना अठारह बार में, तो दोनों के बीच का डिफरेंस का एंगल कितना आ गया अठारह डिग्री, ऑप्शन नंबर डी।